Hello friends, welcome to Stock Market Cognition. अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिए। इस वीडियो में portfolio बिल्डिंग पे मैं एक कंप्लीट सॉल्यूशन लाया हूं, जिसमें मैं पहले बताऊंगा कि आप एक अच्छा portfolio कैसे बना सकते हैं। साथ ही मैं 20 stocks का एक सैंपल portfolio बनाया हूं, आप चाहो तो इन stocks को फर्दर स्टडी कर सकते हो। Portfolio कैसा होना चाहिए ये टोटली डिपेंड करता है कि आप किस तरह के इन्वेस्टर हैं। जो लोग ओल्डर इन्वेस्टर्स हैं, यानी जो लोग रिटायर होने वाले हैं या रिटायर हो चुके हैं, उनके लिए कैपिटल प्रिजर्वेशन प्रायोरिटी हो सकता है और इस केस में एक डिफेंसिव portfolio ज़्यादा सुटेबल हो सकता है। इसी तरह जो लोग यंग हैं, जिनकी नई नई जॉब लगी है या जो 20 ईयर्स से 45 ईयर्स एज ग्रुप में हैं, जिनमें रिस्क लेने की एपेटाइट है, वो लोग एग्रेसिव portfolio प्रीफर करेंगे क्योंकि उनके पास समय है। इन्वेस्टमेंट जर्नी में अगर लड़खड़ा भी गए तो उनके पास संभलने का समय है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको अपने इन्वेस्टमेंट से रेगुलर इनकम चाहिए, तो वैसे लोग इनकम portfolio प्रीफर करेंगे, यानी उनके portfolio में ऐसे stocks रहेंगे जो हाई डिविडेंड पेइंग स्टॉक होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि portfolio का डिजाइन आप अपने नीड और रिस्क टेकिंग कैपेसिटी के हिसाब से कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कि portfolio बनाते वक्त हमें किन बातों पे ध्यान देना चाहिए। जब भी portfolio बनाने की बात आती है तो हमारे मन में सबसे पहले एक ही क्वेश्चन आता है कि एक portfolio में कितने stocks होने चाहिए। तो दोस्तों, इसके लिए कोई फिक्स रूल नहीं है। कुछ लोग 4-5 stocks का भी portfolio बनाते हैं, कुछ एक्सपर्ट्स 15 टू 20 stocks सजेस्ट करते हैं, कुछ लोग 25 टू 30 की रेंज में रखते हैं और कुछ लोग 40 टू 50 stocks भी अपने portfolio में रखते हैं। डिपेंड करता है कि आपके portfolio का साइज क्या है। अगर portfolio का साइज 3-4 लाख का है तो बहुत सारा stocks रखने का कोई मतलब नहीं बनता है। ज्यादा शेयर रखने से आपका रिटर्न कम हो जाएगा। वही अगर आपके portfolio का साइज बड़ा है, आप 1-2 करोड़ इन्वेस्ट किए हो तो 40 टू 50 शेयर्स भी रख सकते हो अपने portfolio में। मैं यहाँ कॉमन लोगों की बात कर रहा हूँ जिनके पास 1-2 लाख रुपए हैं इन्वेस्ट करने के लिए। वैसे लोग 5 से 10 शेयर से अपना portfolio स्टार्ट कर सकते हैं और जैसे जैसे इन्वेस्टमेंट का अमाउंट बढ़ता जाएगा वैसे वैसे portfolio में stocks बढ़ा सकते हैं। मेरे हिसाब से 20 से 25 स्टॉक एक अच्छा portfolio बिल्ड करने के लिए सफिशियंट। नेक्स्ट वीडियो में मैं 20 से 25 stocks का एक portfolio लेकर आऊंगा, आप चाहो तो उन्हें नोट कर सकते हो फर्दर स्टडी के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि हम portfolio के लिए बेस्ट शेयर कैसे पिक करें। इसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, आप चाहो तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो। लेकिन बेस्ट stocks पिक कर लेना काफी नहीं है एक बेस्ट portfolio क्रिएट करने के लिए। इसे हम आगे देखेंगे कि बेस्ट स्टॉक पिक करने के अलावा और किन बातों पे ध्यान देना पड़ेगा। लेकिन जब भी स्टॉक पिक कर रहे हो तो इतना जरूर चेक कर लो कि कंपनी के ऊपर डेट कितना है। आप हमेशा कोशिश करो कि आपके portfolio में डेट फ्री कंपनीज हो, बट ये भी ऑलवेज एप्लीकेबल नहीं है। कुछ हाई ग्रोथ कंपनीज अपने बिजनेस को फास्ट ग्रो करने के लिए डेट लेती हैं, तो आप ऐसी कंपनीज को भी कंसीडर कर सकते हो, बट इससे पहले आप ठीक से चेक कर लेना कि कंपनी लोन का सही इस्तेमाल कर रही है या नहीं। नेक्स्ट पॉइंट, स्टॉक पिक करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपके portfolio में सेक्टर के लीडिंग स्टॉक जरूर होने चाहिए। लीडिंग stocks मतलब अपने सेक्टर की नंबर वन और नंबर टू कंपनीज। ये कंपनीज फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग होती हैं और साइज में इतनी बड़ी होती हैं कि इनमें स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। तो एक सेफ portfolio बनाने के लिए इन कंपनीज को portfolio में जगह देना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें अपने portfolio को डाइवर्सिफाई करना है, हमें अलग-अलग सेक्टर से stocks को पिक करना है। एक बैलेंस portfolio बनाने के लिए हमें अलग-अलग सेक्टर से स्टॉक पिक करना पड़ेगा, ताकि जब भी कोई एक सेक्टर परफॉर्म नहीं कर रहा हो तो दूसरा सेक्टर आपके portfolio को संभाल ले। हम portfolio डाइवर्सिफिकेशन को एक टीम फॉर्मेशन से रिलेट करके देख सकते हैं। Let's take the example of cricket team. Team का सिलेक्शन कैसे होता है? सिलेक्टर्स क्या करते हैं कि फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलने वाले प्लेयर्स में से टॉप 16 प्लेयर्स को सिलेक्ट करते हैं, लेकिन इन 16 प्लेयर्स में भी डिफरेंट स्किल सेट के प्लेयर्स होते हैं। ऐसा नहीं होता कि सारे टॉप बैट्समैन हैं या टॉप बॉलर्स हैं। अगर टीम में चार बॉलर्स हैं तो आप देखेंगे कि उनमें भी अलग-अलग स्किल है। कुछ पेसर्स हैं तो कुछ स्पिनर्स हैं। अगर दो पेसर्स हैं टीम में तो ऐसा हो सकता है कि एक फास्ट बॉलर है और दूसरा स्विंग बॉलर है। कहने का मतलब यह है कि टीम में सिलेक्ट होने का जो क्राइटेरिया है, लाइक मेरिट होनी चाहिए, स्किल होना चाहिए, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए परफॉर्मेंस में, ये सब तो सारे प्लेयर्स में कॉमन है। बट जब प्लेइंग इलेवन सेलेक्ट करते हैं तो उसमें देखते हैं कि स्किल सेट का क्या मिक्स होना चाहिए, यानी मैच जीतने के लिए टीम का क्या रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से टीम फॉर्म करते हैं। सिमिलरली एक अच्छा बैलेंस portfolio बनाने के लिए आपको portfolio को डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा, तभी आपका portfolio अच्छा परफॉर्म कर पाएगा और आप अननेसेसरी रिस्क से अपने कैपिटल को प्रोटेक्ट कर पाओगे। नेक्स्ट पॉइंट है कि स्टॉक पिक करने के बाद किस स्टॉक में कितना वेटेज दें। मेरे हिसाब से आपको एक स्टॉक में मैक्सिमम टेन परसेंट वेटेज देना चाहिए, चाहे कितना भी अच्छा स्टॉक क्यों ना हो, वेटेज टेन परसेंट से ज्यादा नहीं रखना चाहिए। मैक्सिमम एक्सपर्ट्स भी यही सजेस्ट करते हैं। बहुत कम वेटेज रखने से नुकसान ये होगा कि कहीं वो स्टॉक बहुत अच्छा रिटर्न दिया तो भी उसका इम्पैक्ट ओवरऑल portfolio पे ज्यादा नहीं दिखेगा। इसीलिए आपको वेटेज को फोर परसेंट से टेन परसेंट की रेंज में रखना है। स्टॉक स्पेसिफिक वेटेज के साथ साथ आपको सेक्टर वेटेज का भी ख्याल रखना चाहिए। किसी भी एक सेक्टर में 25 परसेंट से ज्यादा का वेटेज नहीं रखना चाहिए। एवरग्रीन सेक्टर्स जैसे एफएमसीजी, फाइनेंस, आईटी और फार्मा आपके portfolio का पार्ट होना चाहिए। इसके अलावा केमिकल सेक्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है जिसके stocks आपके portfolio में होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हम एसेट का एलोकेशन कैसे करें, यानी लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप stocks में कैसे एलोकेशन करें। मेरे हिसाब से आप कम से कम 50 percent weightage large cap stock में दीजिए। अगर एक रेंज की बात करें तो आप 50 परसेंट से 60 परसेंट वेटेज लार्ज कैप को दे सकते हो। लार्ज कैप के बाद आपको मिड कैप को 25 परसेंट से 30 परसेंट की रेंज में वेटेज देना है और स्मॉल कैप में सबसे कम वेटेज देना है। स्मॉल कैप में 5 परसेंट से 10 परसेंट का वेटेज देके चल सकते हो। हालांकि मिड कैप और स्मॉल कैप से आपको ज्यादा फास्ट रिटर्न मिलेगा, लेकिन जब भी बाजार में गिरावट होगी उस वक्त सबसे ज़्यादा गिरावट स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक में होगी। अगर आप वोलेटिलिटी को झेल सकते हो तो मिड कैप और स्मॉल कैप में थोड़ा और वेटेज ले सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट है कि हम स्टॉक को बाई कब करें। देखिए, अगर हम एक सैलरीड पर्सन की बात करें जो मंथली एक्सपेंसेस के बाद जो बचता है उसे इन्वेस्ट करता है, तो उसके एक ऑप्शन है कि हर मंथ वो stocks में एसआईपी करता रहे। जिस शेयर में उस पर्टिकुलर मंथ में ज़्यादा गिरावट है उसे खरीद ले, लेकिन उसमें उसे ओवरऑल वेटेज का भी ध्यान रखना है। अगर आपके portfolio का कोई शेयर लगातार गिर रहा है तो एवरेज आउट करने के चक्कर में उसी स्टॉक में बाई नहीं करते रहना है, क्योंकि आप कितने भी एक्सपर्ट क्यों ना हो, कुछ stocks आपके portfolio में मिल ही जाएंगे जो परफॉर्म नहीं करेंगे, तो ऐसे शेयर्स को एवरेज नहीं करना चाहिए। दूसरा ऑप्शन हो सकता है कि आप पैसे को पार्क करके रखिए और जब आपके portfolio के किसी स्टॉक में 5% से 10% की गिरावट होती है तो उसे खरीद लीजिए। लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब आपका portfolio बन जाए तो उसे रेगुलरली रिव्यू करते रहिए, अपने stocks का परफॉर्मेंस मॉनिटर करते रहिए, उसका क्वार्टरली रिजल्ट एनालाइज करते रहिए, उसका प्राइस अप या डाउन क्यों जा रहा है उसके रीजन को जानने की कोशिश कीजिए, कंपनी का ग्रोथ इंटैक्ट है या नहीं उसे भी चेक करते रहिए और जब कभी भी लगे कि portfolio में चेंज की ज़रूरत है तो आप उसे भी करते रहिए। फ्रेंड्स, मैंने 20 स्टॉक सेलेक्ट किया है portfolio के लिए। पहला स्टॉक मैंने BANKING सेक्टर से आईसीआईसीआई बैंक को सेलेक्ट किया है। ये इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट प्राइवेट बैंक है एचडीएफसी के बाद। आप चाहो तो एचडीएफसी बैंक के साथ भी जा सकते हो। आईसीआईसीआई बैंक सेलेक्ट करने का रीजन ये है कि इसने पिछले तीन साल में एचडीएफसी बैंक से बेटर परफॉर्म किया है। आईसीआईसीआई बैंक का प्रॉफिट ग्रोथ पिछले तीन साल में 81% सीएजीआर से ग्रो हुआ है, वहीं एचडीएफसी बैंक का 19% सीएजीआर से ग्रो हुआ है। अगर हम रिटर्न की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक ने पिछले फाइव ईयर्स में 24% सीएजीआर से रिटर्न दिया है, जबकि एचडीएफसी बैंक ने 17% सीएजीआर से रिटर्न दिया है। नेक्स्ट स्टॉक है एनबीएफसी सेक्टर का दिग्गज बजाज फाइनेंस। ये एक ब्लू चिप कंपनी है जिसका market cap almost four lakhs crore का है, लेकिन अगर आप इसका परफॉर्मेंस देखोगे, चाहे वो सेल्स ग्रोथ हो, प्रॉफिट ग्रोथ हो या फिर रिटर्न, इसका परफॉर्मेंस एक्सेलेंट है। पिछले फाइव इयर्स में इसने 30% सीएजीआर से रिटर्न दिया है। तो एक ब्लू चिप कंपनी होने के बावजूद भी इसने एक मिड कैप की तरह फास्ट रिटर्न दिया है। अगर आप इसका एनपीए देखोगे तो वो भी सिर्फ 0.51% है। अब हम नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है सीडीएसएल। ये इंडिया की लार्जेस्ट सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी कंपनी है। तो जितने नए इन्वेस्टर्स मार्केट में आएंगे उतने डीमेट अकाउंट ओपन होगा और इसका फायदा सीडीएसएल को होगा। ये कंपनी 2017 में लिस्ट हुई थी। 2017 से 2020 तक इस कंपनी ने कुछ भी रिटर्न नहीं दिया, लेकिन कोरोना के बाद मार्केट में एक बूम आया और काफ़ी नए इन्वेस्टर्स मार्केट में आए, काफ़ी लोगों ने नए डीमेट अकाउंट ओपन कराए और इसका इम्पैक्ट ये हुआ कि इस कंपनी ने मार्च 2020 से अब तक 400% से भी ज़्यादा का रिटर्न दिया है।
अभी ये एक स्मॉल कैप कंपनी है और आगे ग्रोथ का काफ़ी स्कोप है। आने वाले टाइम में इंडिया में लोगों का पार्टिसिपेशन Stock Market में बढ़ने वाला है, तो ये कंपनी भी काफ़ी ग्रो कर सकती है। फिलहाल इस कंपनी का आर ओ ई 31.6% है। प्रॉफिट ग्रोथ पिछले 5 इयर्स में 29% सी ए जी आर से ग्रो हुआ है। सेल्स ग्रोथ 30% सी ए जी आर से ग्रो हुआ है और पिछले 3 साल में कंपनी ने 75% सी ए जी आर से रिटर्न दिया है। तो आप चाहो तो इस कंपनी को अपने portfolio में जगह दे सकते हो। नेक्स्ट कंपनी है टीसीएस। इसके बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया की ये टॉप आईटी कंपनी है। मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से देखें तो इंडिया की सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है। इसमें प्रोमोटर्स की होल्डिंग 72% है और इसका आर ओ ई 43.6% है। तो ऐसी कंपनी आपके portfolio का हिस्सा होना चाहिए। आप चाहो तो इन्फोसिस के साथ भी जा सकते हो, वो कंपनी भी काफ़ी अच्छी है। मैंने यहाँ टीसीएस को कंसीडर किया है। नेक्स्ट स्टॉक भी मैंने आईटी सेक्टर से सेलेक्ट किया है। इस कंपनी का प्रॉफिट पिछले 5 इयर्स में 112% सी ए जी आर से ग्रो हुआ है। 2 साल पहले ये कंपनी लिस्ट हुई थी और लिस्टिंग से अब तक इसने 160% से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ अशोक सूता जी की कंपनी हैप्पीएस्ट माइंड्स की। अशोक सूता जी के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं कि इन्होंने विप्रो जैसी कंपनी को 15 इयर्स तक लीड किया और माइंडट्री जैसी कंपनी को खड़ा किया है। तो हैप्पीएस्ट माइंड्स का मैनेजमेंट एक्सेलेंट है और इसका बिजनेस भी फ्यूचरिस्टिक है। ये company artificial intelligence, blockchain, virtual reality and internet of things जैसे टेक्नोलॉजी पे काम करती है। अभी ये एक स्मॉल कैप कंपनी है और फ्यूचर में एक बड़ी कंपनी बनने का दमखम रखती है। अब हम नेक्स्ट कंपनी देख लेते हैं। नेक्स्ट कंपनी है केमिकल सेक्टर से दीपक नाइट्राइट। ये कंपनी परफॉर्मेंस वाइज हर पैरामीटर पे एक्सेलेंट है। इस कंपनी का आर ओ ई 37% से भी ज़्यादा है। पिछले 5 इयर्स में इसका सेल्स ग्रोथ 38% सी ए जी आर से ग्रो हुआ है। वही पिछले 5 इयर्स का प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो कंपनी का प्रॉफिट 87% सी ए जी आर से ग्रो हुआ है और इस कंपनी ने पिछले 5 इयर्स में 34% सी ए जी आर से रिटर्न दिया है। ये company sodium nitrite, sodium nitrate और नाइट्रोटोलिन्स में 75% मार्केट शेयर एंजॉय करती है। 100 से भी ज़्यादा कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं और इस कंपनी का प्रेजेंस 30 से भी ज़्यादा कंट्रीज में है। इसके अलावा कंपनी 2000 करोड़ के आसपास का कैपेक्स भी कर रही है। ये एक debt free mid cap company है जो फ्यूचर में जरूर एक लार्ज कैप कंपनी बन सकती है। अगला स्टॉक है सुमितोमो केमिकल। ये भी एक मिड कैप कंपनी है और कंपनी के पास कोई डेट नहीं है। अगर हम कंपनी के बिजनेस की बात करें तो ये company mainly agro solutions like Crop protection, plant nutrition, household pesticides में इंगेज है। इसके अलावा कंपनी एनवायरमेंटल हेल्थ और एनिमल न्यूट्रिशन में भी डील करती है। अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो कंपनी में प्रोमोटर्स की होल्डिंग 75% है और F I and D Is भी 8% से ज़्यादा होल्ड करते हैं। कंपनी का आर ओ ई 25% है। कंपनी का सेल्स पिछले फाइव इयर्स में 31% सी ए जी आर से ग्रो हुआ है। वही पिछले फाइव इयर्स में प्रॉफिट 48% सी ए जी आर से ग्रो हुआ है। मिला जुला कर ये एक शानदार कंपनी है और अगर आपने इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया तो मल्टी बैगर रिटर्न दे सकती है। नेक्स्ट कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज। मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से इंडिया की ये सबसे बड़ी कंपनी है। इसका बिजनेस काफ़ी डाइवर्सिफाइड है। फ्यूचर में जब ये company Jio, oil to chemical और रिटेल को सेपरेटली लिस्ट करेगी तो कंपनी का वैल्यू अनलॉक होगा। मेरे हिसाब से ये कंपनी भी आपके portfolio का हिस्सा होना चाहिए। नेक्स्ट कंपनी है Asian Paints. Asian Paints Asia की थर्ड लार्जेस्ट पेंट कंपनी है। इसका market cap two lakhs ninety three thousand crore का है। इसका नियरेस्ट कंपटीटर बर्जर पेंट है, जिसका मार्केट कैप लगभग 56,000 करोड़ है। यहाँ आप देख सकते हो कि ये कंपनी अपने नियरेस्ट कंपटीटर से कितनी बड़ी है। ऑर्गेनाइज्ड डोमेस्टिक पेंट्स मार्केट में ये company 50% market share enjoy करती है। वही डेकोरेटिव पेंट सेगमेंट में ये company 60% market share hold करती है। इस कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क ज़बरदस्त है और इस कंपनी का प्रेजेंस 60 से भी ज़्यादा कंट्रीज में है। ये एक डेट फ्री कंपनी है और पिछले फाइव इयर्स में इसने 22% सी ए जी आर से रिटर्न दिया है। इसका रिटर्न ऑन EQITY 23% है। लिस्टिंग से अब तक इस कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को 25,000% से भी ज़्यादा का रिटर्न दिया है। और जैसे जैसे इंडिया में लोगों का लाइफ स्टाइल इंप्रूव होगा, ये कंपनी और भी ग्रो करेगी। अब हम नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। हमारा अगला स्टॉक है एस्ट्रल लिमिटेड। ये कंपनी पीवीसी पाइप मैन्युफैक्चरिंग में मार्केट लीडर है। पीवीसी पाइप मैन्युफैक्चरिंग के अलावा ये कंपनी एडेसिव मैन्युफैक्चरिंग में भी इंगेज है। टोटल रेवेन्यू का 77% पाइपिंग डिवीजन से आता है और 23% एडेसिव डिवीजन से आता है। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी डिसेंट है। इसमें प्रोमोटर्स की होल्डिंग लगभग 56% है, एफ आई एस की होल्डिंग 16% है और डी I S की होल्डिंग 14% है। कंपनी का आर ओ ई 22.6% है और पिछले फाइव इयर्स में कंपनी का प्रॉफिट 27% सी ए जी आर से ग्रो हुआ है। वही अगर हम कंपनी का रिटर्न देखें तो कंपनी ने पिछले फाइव इयर्स में 33% सी ए जी आर से रिटर्न दिया है। तो ये कंपनी एक्सेलेंट है और फ्यूचर में ह्यूज ग्रोथ का पोटेंशियल है। आप चाहो तो प्रिंस पाइप को भी कंसिडर कर सकते हो, बट वो एक स्मॉल कैप कंपनी है तो वोलेटिलिटी थोड़ा ज़्यादा रहेगा। तो आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से किसी एक को portfolio में रख सकते हो। कंपनी दोनों अच्छी है।
इलेवेंथ स्टॉक है Polycab India. Wire and cable manufacturing में ये company 24 percent market share hold करती है। इसका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी स्ट्रॉन्ग है। 3500 से भी ज़्यादा इसके डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं और इसकी पहुंच एक लाख पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा रिटेल आउटलेट तक है। कंपनी को लिस्ट हुए थ्री एंड हाफ ईयर्स हुए हैं और अब तक ये 300 परसेंट से भी ज़्यादा का रिटर्न दे चुकी है। कंपनी वर्चुअली डेट फ्री है और इसका प्रॉफिट शानदार 31 परसेंट सी से ग्रो हो रहा है। नेक्स्ट स्टॉक है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। इस पे मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूं, आप चाहो तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो। इस कंपनी का शॉर्ट टर्म पावर ट्रेडिंग में ऑलमोस्ट मोनोपोली है। ये कंपनी डेट फ्री है और इसका आर ओ ई 48 परसेंट है, जो कि एक्सेलेंट है। नेक्स्ट कंपनी है टाटा पावर। इस कंपनी की परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो ये कंपनी 2010 से 2020 तक कुछ भी रिटर्न नहीं दिया। इनफैक्ट 77 परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया। लेकिन कोरोना टाइम पे मई 2020 में 31 रुपीस के लो से अब तक इस कंपनी ने 562 परसेंट का रिटर्न दिया है। इसी पीरियड में प्रमोटर्स ने भी अपनी शेयर होल्डिंग 9 परसेंट से ज़्यादा ऐड कर लिया है। इस कंपनी को सेलेक्ट करने का रीज़न यह है कि अब कंपनी रिन्यूएबल एनर्जी पे फोकस कर रही है। रिन्यूएबल पावर जनरेशन, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के अलावा कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए चार्जिंग स्टेशन पे भी फोकस कर रही है। तो लॉन्ग टर्म में ये कंपनी अच्छा कर सकती है। आप चाहो तो इसे portfolio में जगह दे सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक है एवेन्यू सुपरमार्ट यानी डी मार्ट। मैनेजमेंट इसका एक्सेलेंट है, डेट फ्री कंपनी है और प्रमोटर खुद 74.98 परसेंट स्टेक होल्ड करते हैं। कंपनी का बिजनेस मॉडल शानदार है। कंपनी 300 से ज़्यादा स्टोर ऑपरेट करती है और मार्च 2024 तक कंपनी का प्लान है और 135 आउटलेट ऐड करने का। नेक्स्ट स्टॉक है टाइटन। ये इंडिया की लार्जेस्ट ज्वेलरी मेकिंग कंपनी है। ज्वेलरी में आपने तनिष्क ब्रांड सुना होगा, वो टाइटन का ही ब्रांड है। इसके अलावा कंपनी वॉचेस, आईवियर और परफ्यूम में भी डील करती है। वॉचेज में आपने फास्ट्रैक, सोनाटा, रागा और ऑक्टेन का नाम सुना होगा। ये सब टाइटन के ही प्रोडक्ट हैं। कंपनी ने वॉचेस, ज्वेलरी और आईवियर कैटेगरी में लीडरशिप पोजीशन होल्ड किया है। कंपनी डेट फ्री है और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। इसका रिटर्न ऑन EQITY 26 परसेंट है। तो आप चाहो तो इसे अपने portfolio के लिए कंसीडर कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक है टाटा मोटर। फंडामेंटली ये कंपनी वीक है। आप अगर इसका आरओई देखें तो माइनस ट्वेंटी टू परसेंट का है। पिछले फाइव इयर्स का सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ और रिटर्न देखें तो वो भी नील है। कंपनी के ऊपर काफ़ी डेट है।
हालांकि कंपनी डेट को रिड्यूस कर रही है, लेकिन इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में कंपनी अच्छा कर रही है। कंपनी ईवी सेगमेंट में 88% मार्केट शेयर के साथ लीडिंग पोजीशन में है। पैसेंजर व्हीकल्स में भी कंपनी का मार्केट शेयर लगातार इंक्रीज हो रहा है। एफ वाई ट्वेंटी में कंपनी का मार्केट शेयर 4.8% था, जो अब बढ़कर 14.36% हो गया है। सो लॉन्ग टर्म में ये कंपनी अच्छा कर सकती है, इसलिए इस कंपनी को मैंने कंसिडर किया है। नेक्स्ट स्टॉक है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड, एफएमसीजी का दिग्गज शेयर। एफएमसीजी सेगमेंट ऐसा है कि इसका डिमांड हमेशा रहने वाला है। एचयूएल कंपनी के पास 50 से ज़्यादा ब्रांड्स हैं जो 90 लाख से ज़्यादा रिटेल आउटलेट में अवेलेबल रहते हैं। ये कंपनी काफ़ी कंसिस्टेंट रही है sales growth, profit growth, return और आरओई के मामले में। तो ऐसी कंपनी को मेरे हिसाब से आपके portfolio में ज़रूर जगह मिलनी चाहिए। अब हम नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है रिलैक्सो फुटवियर लिमिटेड। ये एक mid cap debt free company है। मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से ये कंपनी फुटवियर सेगमेंट की नंबर वन कंपनी है। लिस्टिंग से अब तक ये कंपनी 6350% का रिटर्न दे चुकी है। हालांकि पिछले एक साल से ये कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, बट इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लॉन्ग टर्म के लिए ये कंपनी शानदार है, फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और इसके प्रोडक्ट का हमेशा डिमांड रहने वाला है। ये कंपनी अफोर्डेबल प्राइस में अच्छा क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोवाइड कराती है। नेक्स्ट स्टॉक है फार्मा सेक्टर से डिविस लैब। डिविस लैब का आर ओ ई 28% का है और कंपनी ने पिछले 5 इयर्स में 26% सी ए जी आर से रिटर्न दिया है। कंपनी डेट फ्री है और इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट काफ़ी शानदार है। कंपनी ने लिस्टिंग से अब तक 38,000% से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। अब हम लास्ट स्टॉक देख लेते हैं। लास्ट स्टॉक है एच डी एफ सी लाइफ। ये कंपनी फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। आप इसकी जगह चाहो तो एस बी आई लाइफ को भी कंसिडर कर सकते हो। हो सकता है शॉर्ट टर्म में ये कंपनी उतना रिटर्न ना दे, बट लॉन्ग टर्म के लिए ये बहुत ही अच्छी कंपनी है। इंडिया में जैसे जैसे कॉमन लोगों की लाइफ स्टाइल में इम्प्रूवमेंट आएगा, लोग हेल्थ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे, वैसे वैसे लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर भी ग्रो करेगा। तो आप लॉन्ग टर्म के लिए, मैं तो कहूँगा फ्यूचर जनरेशन के लिए इस स्टॉक को अपने portfolio में जगह जरूर दीजिए। तो ये था 20 stocks का portfolio. मैंने स्टॉक पिक करते वक्त लार्ज कैप, मिड कैप और small cap weightage, sector allocation और कंपनीज के फंडामेंटल को ध्यान में रखा है। आप चाहो तो इन stocks को फर्दर स्टडी कर सकते हो।
इन stocks में मेरा कोई बाय या सेल रिकमेंडेशन नहीं है। कभी भी स्टॉक पिक करते वक्त आप अपना रिसर्च ज़रूर करें और जब आपको लगे कंपनी में दम है और आपको उस कंपनी में कॉन्फिडेंस हो तो ही इन्वेस्ट करें, तभी आप एक अच्छा इन्वेस्टर बन पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और अगर अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसा कंटेंट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।